नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज हम बात करेंगे कैसे आप Google Forms पर चेक बॉक्सेस क्वेश्चंस क्रिएट कर सकते हैं। यह प्रोसेस बहुत ही आसान है और आप इससे अपने surveys और quizzes को और भी इफेक्टिव बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने ब्राउज़र में Google Forms ओपन कीजिए। आप सिंपली forms.google.com टाइप करके Google Forms का होम पेज ओपन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ ब्लैंक फॉर्म का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिए। अब हम एक नया फॉर्म क्रिएट कर रहे हैं। पहले इस फॉर्म को एक नाम देते हैं। यहाँ अनटाइटल्ड फॉर्म पे क्लिक करके अपना डिजायर्ड टाइटल टाइप कीजिए, जैसे फीडबैक फॉर्म। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप अपने फॉर्म के बारे में कुछ डिटेल्स दे सकते हैं, जैसे please provide your valuable feedback. अब हम अपना पहला क्वेश्चन ऐड करते हैं। अनटाइटल्ड क्वेश्चन फील्ड पर क्लिक कीजिए और अपना क्वेश्चन टाइप कीजिए, जैसे which of the following services did you use question mark. Right side में ड्रॉप डाउन मेनू पे क्लिक करिए और चेक बॉक्सेस ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। अब आप मल्टीपल ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं। पहला ऑप्शन टाइप कीजिए, जैसे सर्विस ए। नेक्स्ट ऑप्शन के लिए ऐड ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और सर्विस बी टाइप कीजिए। इसी तरह आप और ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं। अगर आप और क्वेश्चन ऐड करना चाहते हैं तो राइट साइड में प्लस आइकॉन पर क्लिक करके नया क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। आप डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस भी चूज कर सकते हैं, जैसे multiple choice, drop down etcetera. आप अपने फॉर्म को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। ऊपर राइट कॉर्नर में कस्टमाइज थीम आइकॉन पर क्लिक करके थीम कलर और बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। जब आपका फॉर्म रेडी हो जाए तो ऊपर राइट कॉर्नर में आई आइकॉन पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म का प्रीव्यू देख सकते हैं। अगर सब कुछ ठीक लगे तो सेंड बटन पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म को ईमेल, लिंक या सोशल मीडिया के थ्रू शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था simple प्रोसेस Google Forms में चेक बॉक्सेस क्वेश्चन क्रिएट करने का। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। कमेंट्स में हमें बताइए अगर आपके कोई क्वेश्चंस या सजेशन हो। धन्यवाद और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।